1870 से ही बंगाल में सीक्रेट सोसाइटीज बनना शुरू हो गया था, पर वो खास कुछ एक्टिव थी नहीं। फिर 1902 में अनुशीलन समिति फॉर्म होती है पी मित्रा के द्वारा, जो बंगाल के यूथ को फिजिकल और मॉरल ट्रेनिंग प्रोवाइड करती है। फिर 1906 में अनुशीलन समिति के अंदर ही बरिंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्ता के द्वारा युगांतर वीकली शुरू किया जाता है, जिसमें रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज को खुल के सपोर्ट किया था। अब इस दौरान काफी सारी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज की गई थी, जैसे 1907 में युगांतर ग्रुप के द्वारा ब्रिटिश ऑफिशियल फुलर पर अटैक करना हो। फिर 1908 में प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस के द्वारा जज किंग्सफोर्ड के कैरेज पे बॉम्ब फेंका गया था, पर अनफॉर्चुनेटली उस कैरेज में किंग्सफोर्ड नहीं बल्कि उनकी फैमिली थी, जिसके बाद प्रफुल्ल चाकी खुद को गोली मार लेते हैं और खुदीराम बोस जो मात्र अठारह साल के थे उनको फांसी की सजा सुना दी जाती है। इन सब रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज के बाद ब्रिटिशर्स काफी स्ट्रिक्ट एक्शन लेना शुरू करते हैं ताकि बंगाल में रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज को सप्रेस किया जा सके, और रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज को ब्रिटिशर्स थोड़े टाइम तक सप्रेस भी कर देते हैं, बट खत्म नहीं कर पाते हैं, क्योंकि इंडियन स्ट्रगल के दौरान बहुत सी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज जो हुई उसका लिंक कहीं ना कहीं अनुशीलन समिति और युगांतर से जुड़ा हुआ था।